बात करने वाले हैं Crypto Market के बारे में, बिटकॉइन के बारे में और क्या कुछ चल रहा है, क्या कुछ हो रहा है। वीक का सेकंड डे है, आज है ट्यूसडे और वीक की स्टार्टिंग बिटकॉइन ने आ, कल रात को काफ़ी अच्छी कर दी और क्या लेवल्स आ चुके हैं बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले आप सभी को very good morning. Crypto market इस टाइम पे अपने हाई लेवल्स के ऊपर चल रहा है। नया ऑल टाइम हाई बिटकॉइन यहाँ पे सेट करने की तैयारी कर रहा है। क्यों? क्योंकि बिटकॉइन ने अड़सठ हजार छह सौ तक के लेवल लगा लिए हैं, अभी सत्तासठ हजार तीन सौ पे आ गया। एक थोड़ा सा यहाँ पे लिक्विडेशन गेम बिटकॉइन ने कर दिया है, छोटा सा लिक्विडेशन मतलब लॉन्ग्स वालों का जो ट्रेड लग रहा था लॉन्ग का नया ऑल टाइम हाई देखने देख के उन सबको एक छोटा सा लिक्विडेशन यहाँ पे बिटकॉइन ने दे दिया है, बिटकॉइन की इस कैंडल ने दे दिया है। जी हाँ, पंद्रह मिनट का अगर हम टाइम फ्रेम देखें, ये दो कैंडल्स लेके आई हैं लिक्विडेशन लॉन्ग्स वालों का। तो सत्तासठ हजार पे आ गया बिटकॉइन इस टाइम पे और पाँच परसेंट डाउन है और अड़सठ हजार छः सौ तक के हाई लगा दिए हैं और अड़सठ हजार नौ सौ का बिटकॉइन का ऑल टाइम हाई लगा हुआ है। अब वो पल ज़्यादा दूर नहीं है, वो ऐतिहासिक, वो हिस्टोरिकल पल जब ये दो हज़ार इक्कीस का जो लगा हुआ हाई है बिटकॉइन इसको ब्रेक कर दे, तो कभी भी ब्रेक कर सकता है। लिक्विडेशन यहाँ पे हो गया ऑलरेडी, एकदम से एक पंप और सत्तर हज़ार, बहत्तर हज़ार, पिचहत्तर हज़ार, क्योंकि ये जब लेवल ब्रेक होगा तो हम बिटकॉइन का नया हाई देखेंगे, वो सत्तर हज़ार प्लस होगा, सत्तर बहत्तर से पिचहत्तर तक की टारगेट आप लेके चल सकते हो कि इस महीने बिटकॉइन नया ऑल टाइम हाई बहत्तर से पिचहत्तर तक का हमको लगता हुआ दिखा सकता है। तो ये कहानी है। बिटकॉइन अभी काफ़ी अच्छा स्ट्रांग बना हुआ है, क्योंकि जब मार्केट का किंग स्ट्रांग हो तो Crypto Market के लिए सब चीज़ें फेवर में ही हैं। सबसे पहले बात करेंगे शिबा इनु के बारे में। सोया हुआ शेर जब जागता है तो बड़ा भयानक लगता है और शिबा इनु कहीं ना कहीं बहुत भयानक तरीके से जागा है। जो भी हमारे प्रेडिक्शन थे शिबा इनु को लेके सारे हिट कर दिए शिबा इनु ने। पहला प्रेडिक्शन था जब पंप आना शुरू हुआ, पंप से पहले हमने कह दिया था टू का लेवल हम देखेंगे, फिफ्टीन का देखेंगे, उसके बाद टू देखेंगे, फिर थ्री का आपके साथ डिस्कस किया वो भी हिट हो गया, फोर का भी हमने कल रात को डिस्कस किया था वो भी हिट कर दिया और पांच तक की तैयारी पहुंच गई है शिबा इनु की, क्योंकि zero point four time zero forty five के लेवल आज शिबा इनु के मॉर्निंग में जो प्राइस चल रहे थे वो पूरे पूरे सौ परसेंट थे, अभी सत्तर परसेंट के ऊपर चल रहा है और zero point five four time zero thirty eight के लेवल चल रहे हैं। तो थोड़ा सा लिक्विडेशन गेम शिबा इनु की तरफ से भी बिटकॉइन के साथ साथ है ना लॉन्ग्स वालों का। तो ये करंट लेवल्स हैं और ये करंट हाल है शिबा इनु का और बहुत ही भयानक पंप, सत्तर परसेंट प्राइस अभी ऊपर चल रहे हैं, सौ परसेंट तक और बढ़ गया है। ये आज की कैंडल है। तो जब सोया हुआ शेर जागता है शिबा इनु तो ऐसा ही लगता है, क्योंकि शिबा इनु बस ऐसे भयानक पंप के लिए ही जाना जाता है।
नो डाउट को काफ़ी टाइम सोया रहा शिबा इनु, इसमें भी कोई डाउट नहीं है, लेकिन अब जागा है तो भयानक पंप के साथ जागा है और रुकने का नाम नहीं ले रहा है। यही खासियत है, यही स्पेशलिटी है शिबा इनु की, जब क्योंकि भयानक पंप के लिए जाना जाता है, रिकॉर्ड नाम है शिबा इनु के, और कंटिन्यू यहाँ पे पंप आ रहा है और रुकने का नाम नहीं ले रहा। इसको बोलते हैं शिबा इनु। शिबा इनु इसीलिए जाना जाता है। तो अगर हम मार्केट की हाल देखें, two point five one trillion dollar का पूरा क्रिप्टो बाजार चल रहा है, पाँच परसेंट का इंक्रीज है, और जो थ्री ट्रिलियन डॉलर हम हिट नहीं कर पाए थे, रह गए थे 2021 में, वो अब बैरियर आपको दिखने वाला है जैसे ही बिटकॉइन का नया ऑल टाइम हाई लग जाएगा। तो बिटकॉइन चल रहा है 1.3 ट्रिलियन डॉलर के साथ, अभी sixty six, sixty five thousand dollar पे लेवल आ चुका है। ठीक है, थोड़ा लिक्विडेशन गेम अच्छा खासा यहाँ पे तगड़ा वाला हो रहा है। तो अगर हम यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे नीचे चलें, और नीचे के नंबर बड़े शानदार दिख रहे हैं। अभी मॉर्निंग में शिबा इनु की मार्केट कैप 25 बिलियन डॉलर की पहुंच गई थी, डॉज कॉइन की 27 तक थी, एडीए बीच में आ गया था, डॉज कॉइन 8 पे था और शिबा इनु 10 पे, दस शिबा इनु 10 पे ही बना हुआ है क्योंकि बाकी तो 15-12 बिलियन डॉलर के हैं। शिबा इनु आज 22 बिलियन डॉलर पर ट्रेड कर रहा है, तो 25 बिलियन डॉलर तक मार्केट कैप पहुंच गई। और अब वो मामला और वो पल भी बहुत नज़दीक है जब शिबा इनु डॉज कॉइन को फ्लिप कर देगा और टॉप 10 में खुद आके बैठ जाएगा। तो बिल्कुल अब डॉज कॉइन तो कहीं ना कहीं गया, क्योंकि जो नंबर वन मीम की चेयर लगा रखी थी डॉज कॉइन ने अब तक, वो शिबा इनु छीनने वाला है। बस कहीं ना कहीं ऐसे टाइम पे elon musk का कोई ट्वीट ना आ जाए, कोई ऐसा ट्वीट ना आ जाए जिससे डॉज कॉइन की कीमतें, समझ रहे हो, और ज़्यादा ना बढ़ जाए, क्योंकि ऐसे टाइम पे ना बड़ा क्रूशियल टाइम होता है जब उनको दिखा, क्योंकि वो भी देख रहे हैं भाई शिबा इनु एक मीम क्रिप्टो है, वो डॉज कॉइन के सपोर्टर है और वो शिबा इनु से डॉज कॉइन से आगे निकलने चाह रहा है, तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ ऐसा ट्वीट आ ना जाए, और अगर ऐसा आया तो डॉज कॉइन की कीमतें बढ़ जाएंगी, मार्केट कैप बढ़ जाएगा और डॉज कॉइन फिर से आगे बन जाएगा शिबा इनु से। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग और क्रूशियल टाइम है, दोनों साथ आके बैठ गए हैं। पिछली बुलरन में भी ऐसे ही साथ बैठ गए थे और शिबा इनु ने कुछ घंटे के लिए फ्लिप भी कर दिया था। तो मामला बड़ा इंटरेस्टिंग हो गया इस टाइम पे डॉज कॉइन वर्सेस शिबा इनु। तो आज के अगर हम टॉप गेनर्स की बात करें, आज मार्केट के अंदर वो क्रिप्टो भी पंप हो रहे हैं जिनके बारे में हम 2021 में बात किया करते थे। मतलब उस टाइम काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड था इन क्रिप्टोज का, और अभी दिसंबर से इन क्रिप्टोज का एक पंप आना शुरू हुआ। और XEC की अगर मैं बात करता हूँ, Ecash की, ये कुछ महीने पहले अगर हम पीछे चलें 100% की रैली दिखाई थी, जैसा प्रेडिक्शन था आई थिंक जून में, जुलाई में, अगस्त सितंबर में, ऐसे ही कुछ दिखाई थी 2023 में, वो प्रेडिक्शन हिट हुआ था। लेकिन आज 0.07 के साथ ये साठ परसेंट पंप कर रहा है। तो आज Ecash की कीमतें भी बढ़ गई हैं।
Shiba Inu अभी साठ परसेंट पे चल रहा है। और उसके अलावा बिट टोरेंट बिट टोरेंट पंप करता है तो भैया Ecash, विंक, ये सारी कैटेगरी के जो कॉइन्स हैं ये भी पंप करने लग जाते हैं। इसके अलावा रैट्स पंप कर रहा है आज, थेटा चल रहा है, ई एन एस चल रहा है, क्यूटम चल रहा है और एल एस के चल रहा है। ये हैं आज के टॉप गेनर। तो ये लीजिए बिटकॉइन अभी थोड़ा सा नीचे आया पैंसठ हज़ार डॉलर तक, और थोड़ा सा क्यों अगर हम देखें sixty eight thousand six hundred तक के हाई लगा दिए हैं। नया ऑल टाइम हाई टच करने से पहले एक बार तो गेम बनता था और वो गेम कर दिया है, ठीक है। क्यों लिक्विडेशन का? क्योंकि वहाँ पे आ, जब बिटकॉइन अपने नए ऑल टाइम हाई से 100, 200, 300 डॉलर के नीचे हो तो भैया ऐसा बड़ा गेम होना बिल्कुल बखूबी जायज़ है और बिटकॉइन क्रिप्टो गेम करता है। तो एक बार तो लिक्विडेशन गेम बनता था वहाँ पे। और क्या हुआ है, बीटीसी ने पिछले एक घंटे में आप देखिए 26 मिलियन डॉलर का अकेले बिटकॉइन ने लिक्विडेशन किया है। पेपे, डॉज कॉइन, शिबा इन्होंने 3.4 मिलियन डॉलर के लॉन्ग्स के लिक्विडेशन है। और पिछले एक घंटे के अंदर जो लिक्विडेशन चार्ट चल रहा है, अगर आप यहाँ पे देखेंगे sixty three million dollar longs वालों की अच्छी खासी लिक्विडेशन कर दी है। एक घंटे का हाल है, 11 मिलियन डॉलर शॉर्ट्स वालों के हैं। टोटल 74 मिलियन डॉलर का लिक्विडेशन है। और पिछले 24 घंटे में भारी भरकम लिक्विडेशन है 507 मिलियन डॉलर के। 237 मिलियन डॉलर लॉन्ग्स वालों के गए हैं, 270 मिलियन डॉलर शॉर्ट्स वालों के। तो ये लीजिए आ गई है एक और खुशखबरी। कंटिन्यू कैथी वुड हो, माइकल सेलर हो, शेयर्स की सेलिंग कर रहे हैं, चाहे कॉइन बेस के चाहे माइक्रो स्ट्रेटेजी के, है ना। स्टॉक मार्केट में सेलिंग चल रही है धड़ाधड़। और क्या खरीदे जा रहे हैं बिटकॉइन। माइकल सेलर ने इंटेंशन क्लियर कर दिए हैं। Michael Saylor MicroStrategy plans to raise 600 million dollar for additional bitcoin purchases. 600 million dollar के बिटकॉइन खरीदने का यहाँ पे एक और प्लान रिवील कर दिया है। और वो दिन भी दूर नहीं है जब हम देख लेंगे एक lakh one lakh ninety three thousand bitcoin है तो दो लाख तो नंबर पहुंचने वाला है, दो लाख प्लस होल्डिंग्स। तो सिक्स हंड्रेड मिलियन डॉलर्स के बिटकॉइन और ख़रीदना चाह रहा है यहाँ पे आ, माइकल सेलर, और ये अच्छी और बड़ी और गुड न्यूज़ है। नेक्स्ट अपडेट आ रहा है floki inu को लेके। मार्केट का एक ऐसा मीम क्रिप्टो जो अपनी आ, पावर पूरी तरह दिखा चुका है पिछले कुछ दिनों में, और fresh wallet withdrew 28 billion Floki 4 million dollar के फ्रॉम Binance 40 मिनट है, 40 मिनट पहले यहाँ पे जो है विड्रॉ किए गए हैं। 9 बजे का ये ट्वीट है, मतलब आई थिंक आठ बज के बीस मिनट पे। तो अच्छा खासा वॉलेट ने विड्रॉ किया अट्ठाईस बिलियन floki inu, चार मिलियन डॉलर। तो पेपे की कीमतें एक महीने में सात सौ आठ सौ परसेंट बढ़ी हैं। ऐसे में कुछ वॉलेट अब यहाँ पे सेल भी कर रहे हैं। Five wallet sold 970 billion Pepe for 6.8 million dollar USDT 8 hour ago and make 5.6 million dollar profit 480% का इन ओनली 50 डेज। तो 970 बिलियन पेपे को सेल किया गया 6.8 मिलियन डॉलर के और 5.6 मिलियन डॉलर इन वॉलेट्स का प्रॉफिट भी है। तो ये थे शिबा इनू के आज मॉर्निंग के हाल। 100% तक प्राइस कीमतें बढ़ गई थी रात रात में और मॉर्निंग तक। अब रिजल्ट यह है कि हम 300 से 500% की रैली ऑलरेडी आपके साथ डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें से आप 338 माइनस कर दीजिए। क्यों? क्योंकि 338% 14 दिन में, पिछले वन वीक की बात करेंगे, 7-8 दिन के अंदर शिबा इनू 338% पंप हो चुका है। अब यहाँ पे जल्दी 500% का नंबर दिख जाए तो टारगेट कंप्लीट। तो जिन लोगों ने पहले बाय किया वो होल्ड कर सकते हैं, प्रॉफिट बुक करना है, शॉर्ट टर्म के लिए लिया था तो बुक कर सकते हैं। चॉइस आपकी है, डिसीजन आपका, होल्ड करना है, प्रॉफिट बुक करना है, वो सब आपके हाथ में है। तो और इस टाइम पे अगर आप शिबा इनू खरीदने की सोच रहे हैं तो ये खरीदने का टाइम नहीं है, ठीक है। और कोई भी क्रिप्टो खरीद रहे हैं तो रिसर्च करें, क्योंकि खरीदने का टाइम तो बिल्कुल नहीं है और बिना रिसर्च के कोई भी क्रिप्टो परचेज ना करें। तो ये हाल है आज Ecash के, और Ecash आज का टॉप गेनर है इकहत्तर परसेंट ऑलमोस्ट। अगर हम देखें सौ परसेंट तक लगा लीजिए, जीरो पॉइंट जीरो एट सेवन का हाई लगा रखा है, जीरो पॉइंट जीरो सेवन फोर पे लेवल चल रहे हैं और कीमतों में भारी भरकम उछाल XEC की। नेक्स्ट अपडेट है डॉज विफ हैट को लेके, WIF कॉइन को लेके, जो सत्तर अस्सी हजार परसेंट पंप हुआ है दो महीने में। पांचवें नंबर का सबसे बड़ा मीम कॉइन है और this trader spent six thousand nine hundred and ninety, सात हजार सोलाना का खर्चा कर दिया फिर से, यानी तकरीबन तकरीबन नौ lakh dollar to buy five lakh thirty four thousand WIF at one point seven dollar. तो नए ऑल टाइम हाई के ऊपर चल रहा है, एक सौ पैंतीस, एक सौ चालीस का हाई लगाया था तकरीबन तकरीबन, और ही है स्पेंट बीस हजार Solana two point four million dollar to buy four point five WIF since February 16 and the current unrealized profit 5.2 million dollar. तो पहले गेम कर चुका है, पाँच मिलियन डॉलर का प्रॉफिट है और फिर से सात हज़ार सोलाना का खर्चा कर दिया है, वन पॉइंट सेवन डॉलर पे विफ खरीदे हैं पाँच लाख चौंतीस हज़ार। तो जहां शिबा इनू की कीमतें बढ़ रही हैं वहां कुछ ना कुछ यहाँ पे हलचल भी काफ़ी ज़्यादा तेज है। बुलिश और बियरिश ऑन शिब, ये कल का ट्वीट है, लेकिन प्राइस सौ परसेंट बढ़ गए हैं। और, और we notice that Rune co founder of MakerDAO, MakerDAO के को फाउंडर और क्या कर रहे हैं, शिबा इनू खरीद रहे हैं। और दूसरी तरफ जस्टिन सन सोल्ड शिब। तो रून ने स्पेंड किया यहाँ पे पाँच lakh USDC to buy twenty five billion Shiba Inu in the past three days. और दूसरी तरफ ये भी रिपोर्ट्स आ रही हैं कि जस्टिन सन सोल्ड कर रहे हैं, सेल कर रहे हैं। तो एक तरफ मेकर डाओ के फाउंडर, एक तरफ ट्रॉन के फाउंडर। और ये है जस्टिन सन की report. Justin Sun deposit 20 billion Shiba Inu to Poloniex and sold 8.1 billion Shiba Inu for दो लाख बारह हजार USDC in the past 4 hour. Justin Sun currently hold 524 billion Shiba Inu, 14 million dollar के, and with a total profit of 9.5 million dollar. आप देखो कितना बड़ा प्रॉफिट, क्योंकि अभी अगर हम एक दो महीने पीछे चलें तो जस्टिन सन ने अच्छे खासे मूवमेंट किए थे, शिबा इनु खरीदे थे। रिजल्ट यह है कि मिलियंस डॉलर के प्रॉफिट बन चुके हैं जस्टिन सन। तो क्या सिचुएशन है शिबा इनु की, 10 नंबर पर रैंक कर रहा है और मार्केट कैप आप देख रहे हो 22 बिलियन डॉलर की, 23 बिलियन डॉलर की चल रही है। और यहाँ पे वॉल्यूम आप देखिए 13 बिलियन डॉलर का, क्योंकि कल तक भी अगर हम देखें 12 बिलियन डॉलर शिबा इनु का वॉल्यूम चल रहा था और कल से लेके अब तक इस टाइम पे वॉल्यूम डबल आ चुका है और प्राइस भी डबल हो चुका है। तो बहुत भारी भरकम पैसा शिबा इनु के अंदर आया है, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो आज की इस वीडियो को हम करेंगे यहीं पे। अगर आप किसी भी क्रिप्टो में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो हमेशा अपनी रिसर्च ज़रूर करें, वो बहुत ज़रूरी है। बिना रिसर्च के कोई क्रिप्टो परचेज ना करें। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम एक्स के लिंक हैं, ज्वाइन कीजिए, कोई अपडेट मिस नहीं होगा। और तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।